अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अबील और आप देख रहे हैं show Malaysian palm oil Zaiqon ka dastarkhwan. ये प्रोग्राम आप तक पहुंचाने के लिए हमारे साथ ताउन किया है Malaysian Palm Oil council ने। और Malaysian Palm Oil हमारे कुकिंग ऑयल एंड बनास्पति का मेन इंग्रेडिएंट है। क्योंकि ये एक वेजिटेबल ऑयल है इसलिए बुनियादी तौर पे ये विटामिन ई से भरपूर है, कोलेस्ट्रॉल फ्री है, एंटीऑक्सीडेंट्स इसके अंदर मौजूद हैं और इसके साथ साथ ना सिर्फ कि ये रवायती कुकिंग बल्कि confectionery, snacks food, baking, ice cream और दीगर सनतों में बड़े पैमाने पे इस्तेमाल किया जाता है Malaysian Palm Oil. और हमारी तो रेसिपीज़ ही एक से बढ़कर एक तैयार हो रही हैं और इसके शो पर क्या आज बनाएंगे हमारी Chef, तो उन्हें welcome करते हैं ताकि जाने आज की शानदार रेसिपीज़। और आपकी फेवरेट Chef मौजूद हैं, Chef शिरीन आपा।
अस्सलाम वालेकुम।
अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है?
अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसी हैं?
बिल्कुल ठीक, खैरियत से।
ऐसा लग रहा है इतने ज़माने बाद मिल रहे हैं ना।
हाँ, क्योंकि हर वीक पे एक दफ़ा मिल रहे हैं हम लोग।
अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक ठाक होंगे और ये हमारा शो आप लोग बहुत ज़्यादा इंजॉय कर रहे होंगे, जिसमें Zaiqon ka dastarkhwan, because ज़ायकों से भरी हुई डिशेस हम आपको बनाना सिखा रहे हैं, जो कि बनती हैं बनास्पति में और ऑयल में, जिसका मेन इंग्रेडिएंट है Malaysian Palm Oil और इसमें शामिल है विटामिन ई, जो कि आपकी सेहत के लिए बहुत ही ज़बरदस्त होता है और बहुत सारी चीज़ों से आपको सेफ रखता है, बहुत ख़ासकर कैंसर से आपको ये सेफ रखता है।
यस राइट, हाँ,
तो आपने भी ऐसा तेल और ऐसा बनास्पति देख के लेना है जिसका मेन इंग्रेडिएंट हो Malaysian Palm Oil, ठीक है। तो आज जो मैं आपको खाने बनाना सिखा रही हूँ वो हम बनाएंगे बनास्पति में एक डिश और एक हम बनाएंगे ऑयल में। पहली रेसिपी जो हम करने जा रहे हैं वो हम करेंगे आ, SHINWARI KARAHI, ठीक है।
वाओ,
SHINWARI KARAHI के लिए आपको चाहिए चिकन आधा किलो। आधा किलो चिकन के हमने कराए हैं दस टुकड़े, ठीक है। आपको पता ही है कि कढ़ाई बहुत मज़े की लगती है अगर आप उसको बनास्पति में बनाएं, ठीक है। और बनास्पति वही होना चाहिए जिसका मेन इंग्रेडिएंट है Malaysian Palm Oil. तो मैं इसको स्टार्ट करती हूँ। आप तकरीबन एक से डेढ़ कप लेंगे बनास्पति, जिसमें हम पहले चिकन को फ्राई कर लेंगे at least five to seven minutes के लिए। फिर हम उस चिकन को निकाल लेंगे और उसमें हम चार साबुत टमाटर डाल देंगे और उसको कवर कर देंगे पाँच मिनट के लिए ताकि टमाटर का छिलका निकल आए, ठीक है।
ओके, ऑल राइट। बहुत ही फेमस सी कढ़ाई जो कि यहाँ तैयार हो रही है, SHINWARI KARAHI.
बनास्पति से रेडी करेंगे।
जी, इसको मैं बनास्पति से बना, मैं ही नहीं अबील, पूरी दुनिया के जो टॉप मोस्ट Chef हैं, they prefer to use banaspati and oil जिसका मेन इंग्रेडिएंट होता है Malaysian palm oil.
हाँ हाँ, इंग्रेडिएंट हो, Right.
और हमेशा आपने नोट किया है पिछले प्रोग्राम्स में भी कि मैं इसमें शैलो फ्राइंग भी कर सकती हूँ, डीप फ्राइंग भी होती है, ग्रिलिंग भी होती है, हर चीज़ आप इससे कर सकते हैं, सब चीज़ सब चीज़ बेहतरीन, बिल्कुल ठीक है।
मैरिनेशन भी कर सकते हैं, सब चीज़ के लिए बेस्ट है
तो हम डाल रहे हैं, thank you,
बनास्पति।
एक कप ले रही हूँ मैं ये, जिसमें हम अपनी चिकन फ्राई करेंगे।
ओके
फिर हम निकाल लेंगे, इतना नहीं चाहिए हमें, लेकिन ऑफ कोर्स फ्राई करने के लिए चाहिए।
ठीक है, चिकन फ्राई करेंगे हम इसमें।
जी, चिकन फ्राई करके चिकन निकाल लूँगी और बनास्पति भी कम कर लूँगी।
वैसे भी हमारे देसी खाने जो होते हैं उसमें अच्छा ऑयल या बनास्पति, उसके बगैर कुछ अधूरा सा लगता है।
रोगन होना चाहिए ना।
ओके, और अब हम इसमें चिकन फ्राई करेंगे। ये चिकन, मटन, बीफ किसी में भी बना सकते हैं आप।
आ, हाँ बिल्कुल, आप मटन में बिल्कुल बना सकते हैं, लेकिन अगर मटन में बना रहे हैं तो मटन को पहले बॉईल करना है।
हम्म जी, ओके ठीक है, टेंडर हो जाए।
हाँ ठीक है, चिकन तो आपको पता है फ्राइंग में ही गल जाएगी, लेकिन अगर आप मटन में बना रहे हैं ना तो प्लीज़ आप उसको पहले बॉईल कर लीजिएगा, हाफ डन।
हाँ राइट,
बेटा इसी में ही निकाल।
अच्छा इसी में करेंगे। ओके, इसको थोड़ा कलर आने तक इसको फ्राई करेंगे।
हाँ, इसको ब्राउन कलर आना है, लाइट गोल्डन आ जाए।
ओके, और अगर आप घर में बनाती है आपको क्या पसंद आता, कौन से मीट में?
Oh I love mutton.
Mutton में बनाती है। ओके
बॉईल कर लें और फिर बॉईल करने के बाद यही स्टेप करना है आपको,
हाँ, और कुछ भी ना डालें बॉईल के टाइम पे, जस्ट पानी एंड मीट।
सिर्फ ज़रा सा अदरक लहसुन और ज़रा सा नमक।
हाँ, नमक बस। ओके, आपको कढ़ाई मटन में पसंद है या वैसे ही हर रेसिपी आपको?
मुझे मटन पसंद है, I am not a chicken lover.
अच्छा, मुझे तो
आपको चिकन पसंद?
<laughs> ओके, नाम से बहुत सारे और लोग होंगे जो कहेंगे हाँ हाँ चिकन, या फिर हाँ हाँ mutton of course. Okay, chicken quick भी हो जाती है, मुझे बनाना आसान लगता है, जल्दी से बना दो, है ना।
हाँ ये है, गलती गलती जल्दी है ना।
हाँ ठीक है, तो जब तक हम इसे फ्राई कर रहे हैं हम कुछ और बताएंगे या ब्रेक ले लेते हैं?
मेरा ख्याल से ब्रेक लेके आ जाते हैं, इसलिए कि इसको कम से कम पाँच मिनट में दूंगी फ्राई करने के लिए।
ठीक है, ऑल राइट, ठीक है। तो हम यहाँ बनास्पति में कर रहे हैं चिकन को फ्राई। ये वो बनास्पति जिसका मेन इंग्रेडिएंट है Malaysian Palm Oil. आप हमारा शो देखते रहिए और हमारे साथ रहिए, जो कि हमारा शो है Malaysian Palm Oil Zaiqon ka dastarkhwan. हम जा रहे हैं एक छोटी सी ब्रेक पे, फिर आप लोगों को ज्वाइन करते हैं। हमारी सेकंड रेसिपी वो भी होगी बहुत ही खास, क्या जानेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद।
Welcome back to show Malaysian palm oil Zaiqon ka dastarkhwan. और जी यहाँ ज़ायकों के दस्तरखान में खुशबुएं खुशबुएं हमारे किचन में हो रही हैं शानदार सी। यहाँ रेसिपी पे आने से पहले आप लोगों को बताते चलें, जो कि हमेशा हम बता रहे होते हैं, कैंपेन जो कि Malaysian Palm Oil ने स्टार्ट की हुई है सावित डिवाइन ब्लेसिंग के नाम से। ये लोगो आप इसका सावित डिवाइन ब्लेसिंग का देख सकते हैं, हमारे बैक पर मौजूद है। सावित जो कि एक मलेशियन ज़बान का वर्ड है जिसका मतलब है पाम। डिवाइन ब्लेसिंग अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र अदा किया जा रहा है और क्यों ना किया जाए शुक्र अदा, क्योंकि इस कैंपेन से Malaysian Palm Oil से चार लाख पचास हज़ार किसानों का रोज़गार वाबस्ता है, इसलिए ये बार बार अल्लाह ताला का शुक्र अदा कर रहे होते हैं। और इसके साथ साथ Malaysian Palm Oil मलेशिया की एक बड़ी एक्सपोर्ट में से भी एक है। एक नेमत का शुक्र अदा करना है, नेमत अल्लाह ताला की बेशुमार नेमतें हैं जो कि दिन रात हमें जो है शुक्र अदा करते रहने चाहिए। लेकिन जब एक कैंपेन स्टार्ट हो जाती है तो हमेशा हमें याद दिलाती रहती है कि भाई करते रहना है शुक्र अदा। और एक ये खूबसूरत सी कैंपेन है, हमने कहा आप लोगों को भी बताते चलें और मेरे ख्याल से हम लोगों को भी कोई ना कोई इसी तरह से कैंपेन रखनी चाहिए ताकि हम भी याद रखें बेशुमार नेमतें अल्लाह ताला की और उनका शुक्र अदा करते रहें। अच्छा जी, हमने क्या किया आपा?
अच्छा जी, हमने ये किया, हमने ब्रेक में बहुत अच्छी तरह चिकन को फ्राई कर लिया, ठीक है। ये देख सकते हैं आप, अच्छी तरह से इस पर हल्का हल्का कलर आ गया, ठीक है।
परफेक्ट।
और जब जैसे ही कलर इस पे आ गया तो मैंने एक कप भर के बनास्पति डाला था। कौन सा बनास्पति डाला था? जिसका मेन इंग्रेडिएंट था Malaysian Palm Oil, ठीक है।
ओके।
तो उस बनास्पति में से मैंने ये देखें थोड़ा सा कम करना है ऑफकोर्स, वरना आधा किलो चिकन के लिए टू मच हो जाएगा, ठीक है।
हम्म
तो ये मैंने कम कर दिया, ज़ाया नहीं होगा, हम किसी और चीज़ में यूज़ कर लेंगे इसको। इसको आपने साइड पे रख दिया। बाकी जो आपके पास हमारे कढ़ाई में बनास्पति बचा हुआ है उसमें मैंने चार साबुत टमाटर डाले, ठीक है।
ओके
ये टमाटर गल रहा है। अब इसको मज़ीद मैं दस मिनट के लिए छोड़ूंगी जब तक कि टमाटर हमारे रिंकल्स आ जाएं उस पर, यानी एक झल्ली सी उसके ऊपर आने लगे उसके छिलकों की। तो मैं क्या करूँगी, उसको दस मिनट के बाद खोलूँगी और उसके टमाटर की जो ऊपर छिलके मुरझा जाएंगे ना, उसको मैं खींच लूँगी, ठीक है। और फिर हम इसमें बाकी की चीज़ें, चिकन सब डालेंगे, टमाटर को अच्छी तरह मिक्स करेंगे और दम पर छोड़ देंगे। बस।
ओके।
ठीक है।
परफेक्ट। तो इस तरह से
आज की हमारी दूसरी डिश जो हम बना रहे हैं, बहुत ही मज़े के आलू हैं,
ओ ऑल टाइम फेवरेट हर एक की आलू
बहुत मज़े के आलू हैं। पहले आप एक काम करें, AMRITSARI AALU, इसके आप इंग्रेडिएंट्स देख लीजिए, ठीक है। आलू मैंने लिए थे टोटल पाँच, आधा किलो आलू लिए थे, जिसको मैंने छीला, छीलने के बाद उसके क्यूब्स काट के उसको बॉईल कर दिए। चार आलू मेरे पास क्यूब्स में कटे हुए हैं और उसमें से एक आलू लेके मैंने मोटा मोटा हाथ से ही उसको कुचल लिया, मिक्स कर लिया। तो एक आलू मेरे पास कुचला हुआ है, मैश किया हुआ, मोटा मोटा दरदरा सा, और चार आलू कटे हुए। यहाँ पे मेरे पास टमाटर हैं तीन चॉपराइज किए हुए, ठीक है। और मेरे पास सौंफ है इधर कुटी हुई वन टीस्पून, कलौंजी के दाने हैं हाफ टी स्पून, मेथी दाना है क्वार्टर टी स्पून, कड़ी पत्ता है अच्छा खासा एक मुट्ठी ले लीजिएगा, और सॉल्ट है वन टीस्पून, और ऑयल में इसकी कुकिंग होगी। और ये ऑयल का भी जो मेन जुज़ है, जो मेन इंग्रेडिएंट्स है, वो है Malaysian Palm Oil. चाहे आप सब्ज़ी बना लें, चाहे आप गोश्त बना लें, चाहे आप मुर्गी बना लें, चाहे आप मीठे बना लें, हर चीज़ में आप कोशिश कीजिए वो बनास्पति और वो ऑयल इस्तेमाल करें जिसका मेन इंग्रेडिएंट होता है Malaysian Palm Oil, ठीक है। तो क्या ख्याल है, करें इसको स्टार्ट?
कर दीजिए, बिल्कुल कीजिए आप।
ठीक है ना, इसलिए कि इसको थोड़ा सा टाइम लगेगा।
हाँ, इसको टाइम है, ओके होने दें, अभी चूल्हा खुला है, इसका ऑन ही रखना है, लेकिन थोड़ा टाइम लगेगा।
हाँ
लेकिन टमाटर तो ऐसा वैसा शोर मचा रहे हैं।
<laughs> हाँ यही तो मैं सोच रही हूँ कि इसको मैं दो मिनट बंद करके इसमें थोड़ा सा पानी डाल
हाँ अच्छा ओके,
रखो बेटा, मैं डरती हूँ आपके ऊपर छींटा ना उड़ जाए।
नहीं नहीं कोई बात नहीं। अच्छा ठीक है, थोड़ा सा पानी अगेन, चूल्हा जला देते हैं।
चलें जी, अब हम आ जाते हैं अपनी AMRITSARI AALU की तरफ।
AMRITSARI आपको चाहिए इसके लिए,
ये ले लेती हूँ, बड़ा है लेकिन खैर है
ठीक है। और हम कुकिंग ऑयल में बनाएंगे एक रेसिपी, हम बनास्पति में रेडी कर रहे हैं और एक रेडी करेंगे कुकिंग ऑयल में, जिसका मेन इंग्रेडिएंट है of course Malaysian palm oil.
जी।
अच्छा जी, ऑयल चाहिए आपको सबसे पहले?
जी। मैं सब में पहले हम आपको बता दिया टमेटोज़ का हमने प्यूरी कर लिया है, टमेटो को आलूओं को करके एक तरफ रख लिया है।
हम्म
अब हम ऑयल लेंगे और ऑयल हमें चाहिए हाफ कप।
ऑयल लीजिएगा, अच्छा ऑयल जिसका मेन इंग्रेडिएंट होता है Malaysian Palm Oil. सिर्फ मैं ही नहीं, दुनिया भर के जो टॉप मोस्ट Chef हैं वो हमेशा वही बनास्पति और वही ऑयल यूज़ करते हैं जिसका मेन इंग्रेडिएंट होता है Malaysian palm oil, because उसमें विटामिन ई शामिल है और कुदरती तौर पर, और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, हाँ कोलेस्ट्रॉल पाक है और आपको दूसरी बीमारियों से सेफ रखता है, ख़ासकर कैंसर से।
हम्म Malaysian palm oil जी, कोलेस्ट्रॉल से पाक है।
वो नाम सुन के ही खौफ आता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह आप ये इस्तेमाल करें तो अल्लाह ताला सबको बचा के रखते हैं इंशाअल्लाह। अच्छा जी, अब इसमें मैं, हमारा ऑयल गर्म हो गया, अब इसमें जाएगा मेथी दाना क्वार्टर टी स्पून, ज़्यादा नहीं डाल रही, ज़्यादा है वरना कड़वा हो जाएगा। कलौंजी हाफ टी स्पून। उसके बाद में हम इसमें डालेंगे कड़ी पत्ता, मैं सोच रही थी बढ़ गई है, और सौंफ।
हाँ, I am sure आ रही होगी। हाँ, ओके,
कलौंजी, कड़ी पत्ता, सौंफ और मेथी दाना, ठीक है, ये चला गया।
ओके,
इसके बाद मैं इसमें शामिल करूँगी टोमेटो, और टोमेटो के साथ हम इसमें शामिल कर देंगे ड्राई मसाले,
ऐसी अच्छी खुशबू आना शुरू हुई है करी पत्ता,
बहुत मज़े का कड़ी पत्ते की। हाँ, अब इसमें मैं डालूंगी लाल मिर्चों का पाउडर एक चाय का चम्मच भर के, हल्दी quarter teaspoon, that's it, और कुछ भी नहीं है।
और तैयार हो जाएगी AMRITSARI रेसिपी है।
और नमक, हल्दी, चिली पाउडर एक चाय का चम्मच
हल्दी और चाहिए नमक।
और नमक, नमक जाएगा इसमें वन टीस्पून।
टमाटर यहाँ हो रहे हैं। हाँ, मैं स्मेल कर सकती हूँ, इसका अरोमा बहुत शानदार है। Malaysian Palm Oil क्योंकि ये ये न्यूट्रल ऑयल है, इसकी अपनी कोई खुशबू, टेस्ट, फ्लेवर नहीं होता, लेकिन जब भी खाने बनते हैं तो
देखो अबील, आपको नज़र आ रहा है ये ये देखें उतर रहा है इस पे से, बस दस मिनट लगता है, इस पे से खुद ही उतरने लगता है।
हाँ बेहतरीन हो रहे हैं। और जब भी खाने बनते हैं तो उसके टेस्ट, फ्लेवर, अरोमा को ये एनहांस कर देता है और बढ़ा देता है। तब आप एक्चुअली फील करते हैं खाने का लज्जत, जायका और खुशबू को, और फिर सेहत से भरपूर ऑफ कोर्स तैयार होते हैं वो कुकिंग ऑयल एंड बनास्पति जिसका मेन इंग्रेडिएंट हो Malaysian Palm Oil, और उससे आप बनाए खाने तमाम जो कि यहाँ पर बनते जा रहे हैं।
अच्छा जी, मैंने सारे मसाले शामिल कर दिए हैं, ठीक है। अब इसमें सिर्फ जो रह गया है वो हरा धनिया है, वो हम आखिर में डालेंगे। अब मैं इसमें जा रही हूँ डालने आलू, और आलू के बाद मैं इसमें डालूंगी मैश्ड आलू, और साथ में हम पानी डाल के उसको पकने के लिए छोड़ देंगे। हालांकि ये सब कुछ गला हुआ है, लेकिन फिर भी इसको टेस्ट इन्हांस करने के लिए आपको कम अज़ कम एक से डेढ़ कप पानी डालना है और उसको कवर करके छोड़ दें ताकि ये अच्छी तरह मसाले में रस बस जाए।
और ये मैश भी अभी जाएंगे।
जी,
आप मैश और ये क्यूब्स क्यों, दोनों का सीन क्या है रीजन?
इसलिए इसलिए कि जब आप इसको खाएंगे ना तो ये आपको बड़े मसालेदार लगेंगे। ये तो जैसा अलग अलग रहेगा ना, ये बिल्कुल जैसा एक, हाँ हाँ, आप ट्राई करना ज़रूर
ओके जी जी जी, ये मसाले में हो जाएंगे पूरे। ओके ऑल राइट। नामशा के ये AMRITSARI AALU भी कम नहीं, बहुत ही शानदार आपके पूरी पराठा और नाश्ते के लिए, ब्रंच के लिए बेहतरीन।
जी, बिल्कुल आप उसके साथ बनाएं, एक आपको डिफरेंट रेसिपी मिल रही है।
हाँ, और जब जब बारिश हो तब तब ये रेसिपी आप तैयार करें, ऑफ कोर्स मज़ेदार होगी। और वो रेसिपी आपकी तैयार होनी चाहिए उस कुकिंग ऑयल एंड बनास्पति में जिसका मेन इंग्रेडिएंट हो Malaysian Palm Oil. आप लोग हमारे साथ रहिए और देखते रहिए शो हमारा Malaysian Palm Oil Zaiqon ka dastarkhwan. हम जा रहे हैं एक ब्रेक पे, फिर जल्दी से ज्वाइन करेंगे अपनी रेसिपी में। थोड़ा बहुत जो रह गया है वो डिटेल वापस आके शेयर करते हैं। Welcome back to show Malaysian palm oil Zaiqon ka dastarkhwan. और जी यहाँ आज दो बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपीज बन रही हैं। एक तरफ SHINWARI KARAHI है जो कि हम बनास्पति से तैयार कर रहे हैं और दूसरी कुकिंग ऑयल से रेडी कर रहे हैं जो कि बहुत मज़ेदार, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है।
AMRITSARI AALU. अच्छा जी, वापस आते हैं SHINWARI KARAHI के टमाटर हमने निकाल लिए थे, वो बिल्कुल रिंकल हो रहे थे उसका छिलका, और ये देखें इधर खड़े खड़े मैंने उसका छिलका निकाला और इसी चम्मच से हमने ज़रा ज़रा सा इसको तोड़ लिया, ठीक है।
हम्म
अब ये वापस से इसी बनास्पति में ये टमाटर चले गए, ये चिकन चली गई फ्राई की भी। दो टेबलस्पून कढ़ाई मसाला, कोई भी अच्छे ब्रांड का, चॉप्ड जिंजर या slice ginger one tablespoon, ginger garlic paste,
बस अब इसको भूनना है बस।
इसको अब आपको भूनना है अच्छी तरह के टमाटर हमारे बिल्कुल गल जाए।
ओके,
और इसमें जाएगा हरी मिर्चें, that's it, और हरा धनिया।
थोड़े से इंग्रेडिएंट्स से रेडी हो गई मज़ेदार सी कढ़ाई।
कितना आसान है।
हाँ, बहुत आसान। सही।
अच्छा, अगर आपको थोड़ी सी स्पाइसी चाहिए तो आप इसमें थोड़ा सा लाल मिर्चों का पाउडर या कुटी हुई या पिसी हुई डालिए और ज़रा सा नमक और जाएगा, ठीक है।
हम्म, बस आपको नमक डालना है अभी?
हाँ जी, मैं थोड़ा सा नमक भी दूँ बेटा, और मुझे थोड़ी सी लाल मिर्चों का पाउडर, हाफ टी स्पून मैं सॉल्ट डाल रही हूँ और हाफ टी स्पून ही कलर के लिए मैं डाल रही हूँ चिली पाउडर। बस, that's it,
ओके, बहुत ही शानदार और मज़ेदार खुशबू आ रही है। मैं इसका अरोमा एंजॉय कर सकती हूँ आपा, बहुत मज़ेदार है।
है ना,
और चूंकि ये कुकिंग ऑयल ये बनास्पति में रेडी हो रही है जिसका मेन, हाँ, और इसका
इसलिए ज़्यादा मज़े की है। और वो भी कौन सा बनास्पति जिसका मेन इंग्रेडिएंट है Malaysian Palm Oil,
जो कि कुदरती तौर पे विटामिन ई से भरपूर है, क्योंकि ये एक वेजिटेबल ऑयल है, इसमें भरपूर है एंटीऑक्सीडेंट जो कि आपको बहुत सारी बीमारियों से दूर रखता है, लाइक लाइक हार्ट डिजीज़ है, कैंसर है, इन तमाम चीज़ों से दूर रखता है। इसलिए अपना हर खाना तैयार कीजिए उस कुकिंग ऑयल एंड बनास्पति में जिसका मेन इंग्रेडिएंट हो Malaysian Palm Oil. इसका भी कलर बड़ा शानदार आ रहा है।
है ना।
हाँ, बस तो अब हम रिकैप पे जा सकते हैं
बिल्कुल, चलें, बस मुझे यहाँ पे एक काम करूँगी, मैं रिकैप पे इसको पाँच मिनट के लिए कवर किया है। जब तक आप रिकैप देखते हैं ये कवर रहेगा, और फिर मैं रिकैप के दौरान ही इसको भूनूंगी अच्छी तरह ताकि टमाटर और चिकन एक जान हो जाए, लाइक टमाटर की अच्छी सी ग्रेवी बन जाए और चिकन के साथ मिक्स हो जाए। ऊपर से ये हरा धनिया और ये हरी मिर्चें डालेंगे, that's it, ठीक है।
और फिर हम सर्व कर देंगे ये शानदार सी रेसिपीज। जब आप आएंगे तो आप इसे देखेंगे, ये प्लेटिंग हुई हुई होगी, बहुत ही शानदार और मज़ेदार सी आज की ये दोनों रेसिपीज। क्या है इनका रिकैप, चल के रिकैप देखते हैं, फिर वापस आएंगे तो यहाँ पर मौजूद होंगी हमारे आज के शो की मज़ेदार सी रेसिपीज।
SHINWARI KARAHI. अज्जा: चिकन सोलह टुकड़े आधा किलो, बनास्पति पाम ऑयल से बना हुआ एक कप, साबुत टमाटर चार अदद, कढ़ाई मसाला दो खाने के चमचे, कटा हरा धनिया दो से तीन खाने के चमचे, हरी मिर्चें छः अदद, अदरक स्लाइस एक खाने का चमचा, अदरक लहसुन का पेस्ट आधा चाय का चमचा, नमक आधा चाय का चमचा। तरकीब: पहले बनास्पति पाम ऑयल से बना हुआ गरम करके इसमें चिकन डालें, फिर इसे दस मिनट तेज़ आंच पर फ्राई करके चूल्हा बंद कर दें। अब इसमें साबुत टमाटर डालकर ढकें और दस मिनट छोड़ दें। फिर टमाटर निकाल कर उनके छिलके उतार लें। इसके बाद इनमें आधी फ्राइड चिकन, नमक, अदरक लहसुन का पेस्ट और कढ़ाई मसाला डालकर ढकें और हल्की आंच पर रखें। आखिर में कटा हरा धनिया, अदरक स्लाइस और हरी मिर्चें डालकर नान के साथ सर्व करें।
AMRITSARI AALU अज्जा: उबले आलू पाँच अदद, टमाटर प्यूरी किए हुए तीन अदद, सौंफ एक चाय का चमचा, कलौंजी आधा चाय का चमचा, मेथी दाना एक चौथाई चाय का चमचा, पिसी लाल मिर्च एक चाय का चमचा, हल्दी एक चौथाई चाय का चमचा, हरा धनिया एक तिहाई कप, कड़ी पत्ते दस से बारह अदद, कुकिंग ऑयल पाम ऑयल से बना हुआ आधा कप, नमक एक चाय का चमचा। तरकीब: पहले टमाटरों की प्यूरी बनाएं। अब आलू उबालकर इन्हें बड़े कतलों में काट लें और बाकी आलूओं को मैश करें। अब एक पैन में कुकिंग ऑयल पाम ऑयल से बना हुआ गरम करके मेथी दाना, कलौंजी, सौंफ, पिसी लाल मिर्च, हल्दी, कड़ी पत्ते और टमाटो प्यूरी शामिल करके दो से तीन मिनट फ्राई कर लें। अब इसमें आलू डालकर मिक्स करें और दो कप पानी शामिल करके उबाल लें। अब इसमें नमक और हरा धनिया शामिल करके दस से पंद्रह मिनट पकाएं और सर्व करें।
जी आप लोगों ने रिकैप देख लिया होगा। आज की दो शानदार रेसिपीज बहुत मज़ेदार, जैसे हमारे शो का नाम है Zaiqon ka dastarkhwan, तो जायके से भरपूर रेसिपीज तैयार की हैं शिरीन आपा ने। मैंने इस रिकैप के दौरान ही दोनों रेसिपीज ट्राई कर ली, दोनों बहुत मज़ेदार बनी है, वेरी टेस्टी। अब आप ट्राई करेंगे फिर आप कहेंगे वाकई बहुत ही मज़ेदार है, जायकेदार हैं। और फिर इसके साथ साथ जी ये उस कुकिंग ऑयल एंड बनास्पति में बनी है जिसका मेन इंग्रेडिएंट है Malaysian Palm Oil, इसलिए ये बहुत लाइट है, इजीली डाइजेस्ट हो जाएगा, एनर्जी भी आपको देगा। तो इन शॉर्ट बहुत मज़ेदार है। बस इसलिए आप बनाते जाएं, जो जो आप आपको रेसिपीज़ बताती जा रही हैं और जो जो इन्फॉर्मेशन हम बता रहे हैं उस पर भी फॉलो करती जाएँ। अब टाइम है जी, Malaysian Palm Oil आपको सेहत से भरपूर रेसिपीज भी दे रहा है, मज़ेदार बातें भी बता रहा है, साथ साथ गिफ्ट जीतने का मौका भी दे रहा है। अब जी आप लोग गिफ्ट जीत सकते हैं M P O C के इस इंस्टाग्राम और फेसबुक एड्रेस जो स्क्रॉल हो रहा है इस पे अभी लॉगिन कीजिए और आंसर दीजिए स्क्रीन पे मौजूद सवाल के जवाब का, जो बहुत ही आसान सा है। एंड I am sure कि इस सवाल का जवाब डेफिनेटली आपको आता होगा, तो जी जल्दी से दीजिए आंसर और जीतिए एक शानदार सा इनाम जो कि Malaysian Palm Oil आप लोगों को दे रहा है, जबरदस्त सा, जो कि आसान है। अब क्या टाइम है आपा?
बस अब इजाज़त लेने का वक्त है,
जी तो इजाज़त लेते हैं। आपकी ये दोनों रेसिपी जो है आपने ज़रूर ट्राई करना है क्योंकि
लेकिन वादा करना है आपको कि आप बनास्पति और ऑयल वही वाला लेंगे जिसका मेन इंग्रेडिएंट है Malaysian Palm Oil, because वो आपकी हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है, ठीक है, और कुदरती तौर पर उसमें विटामिन ई शामिल है।
all right जी, तो बिल्कुल सही कहा आपा ने। आपा हर आपको रेसिपी शानदार, मज़ेदार और जायकेदार दे रही होती हैं और उसके साथ साथ सेहत से भरपूर सारी बातें वो भी बताती जा रही हैं। अब मुझे और शिरीन आपा को दीजिए इजाज़त और हमारा शो देखते रहिए Malaysian Palm Oil Zaiqon ka dastarkhwan. इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।
Add some masala to your life.